Hello everyone, welcome to Finance by Avisha and Arpita. आज की वीडियो में हम देखेंगे difference between portfolio management service and mutual fund. Portfolio management service इतना ट्रांसपेरेंट नहीं होता अपने डिस्क्लोजर्स में। Mutual Fund डिस्क्लोज करता है सब कुछ, क्योंकि Mutual Fund इंडस्ट्री जो है वो क्लोजली रेगुलेट होती है बाय सेबी। PMS में हाई टिकट साइज़ रिक्वायर्ड होता है। इंडिया में minimum 25 lakhs are required. Mutual fund start करने के लिए कोई इन्वेस्टमेंट लिमिट नहीं है। आप 500 रुपीज़ में भी एक Mutual Fund खरीद सकते हैं। You can start with your S I Ps for rupees 500। PMS का हाई एक्सपेंस रेशो होता है, काफ़ी कॉस्टली होता है, अप्रॉक्सीमेटली 2 टू 3% आपको देना पड़ता है, प्लस आपको कुछ प्रॉफिट शेयरिंग का परसेंटेज भी देना पड़ता है। Mutual Fund में चार्जेस टिपिकली 2% होते हैं। PMS में रिस्क ज़्यादा होता है। Mutual Fund में आप इन्वेस्ट कर सकते हो based on your risk appetite. PMS का डाइवर्सिफिकेशन काफ़ी कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो होता है। Mutual Fund का काफ़ी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो होता है। कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें PMS में तो ये कॉम्प्लेक्स इन नेचर होता है। Mutual Fund सिंपल होता है समझने के लिए, समझने में सिंपल होता है। PMS में टैक्सेशन जो है वो इनएफिशिएंट होता है और Mutual Fund टैक्स एफिशिएंट होता है। PMS की लिक्विडिटी की बात करें तो जनरली PMS प्रोडक्ट्स का हाई लॉक इन होता है, लेकिन mutual fund mostly liquid form of investment होते हैं। आप उसको uh, कभी भी लिक्विड फॉर्म में कैश में कन्वर्ट करा सकते हो। PMS को आप इतनी जल्दी नहीं uh, करवा सकते कैश में कन्वर्ट, क्योंकि उसका काफ़ी बड़ा लॉक इन पीरियड होता है। Now talking about the consistency, PMS में they have been poor contributor to investors wealth. It has been shown historically कि इतना वेल्थ क्रिएट नहीं होता थ्रू PMS. कुछ एग्जाम्पल्स हैं like Motilal Oswal that has provided 36% return to its investors. Mutual fund की बात करें तो historically it has created long term wealth for investors.
PMS में मोर डिपेंडेंसी होती है स्टार फंड मैनेजर पर और Mutual Fund में dependency is more on team, it's team oriented, process oriented and depends on investment mechanism also. So that's about the difference between mutual fund and portfolio management service. अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं, you can, uh, comment down and ask your doubts. We'll cover your doubts in the next video. For more such videos, please subscribe to the channel and share this amongst your friends. Thanks for watching. Bye-bye.